Photo Me Border Kaise Lagaye. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किसी भी Photo Me Border कैसे लगा सकते हैं, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको इसके लिए एक ऐप डाउनलोड करना है। उसके लिए प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है पिक्सार्ट। इस तरह से आप पिक्सार्ट सर्च करेंगे तो ये वाला ऐप आ जाएगा। इसे डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद आपको अपनी आईडी बनानी है तो अपनी आईडी बना लीजिए। तो यहाँ पर हमने अपनी आईडी बना रखी है तो इसे ओपन कर लेते हैं। तो जब आप अपनी आईडी बना लेंगे पिक्सार्ट पर तो यहाँ पर आपको इस तरह से इंटरफेस शो होगा। तो जब आप अपनी आईडी बना लेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से ये शो होने लगेगा और नीचे कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिनमें से एक ऑप्शन होगा यहाँ पर प्लस का। तो यहाँ पर आपको बीच में ही मिल जाएगा प्लस का आइकन, इस पर टच कर दीजिए और यहाँ पर भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। ऊपर वाला एक ऑप्शन है एडिट अ फ़ोटो, तो आपको फ़ोटो एडिट करनी है तो एडिट अ फ़ोटो पर टच कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिए, जिस भी फ़ोटो पर आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं। तो हम ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद इस तरह से कट कर दीजिए और जो फ़ोटो आपने सेलेक्ट करी है इस तरह से आने लगेगी। अब यहाँ पर बॉर्डर लगाने के लिए आपको नीचे कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो आपको इस तरह से आगे करना है इसे और यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है बॉर्डर का, तो बॉर्डर वाले ऑप्शन पर टच कर दीजिए। टच करने के बाद यहाँ पर आप आउटर सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर हम आउटर कम कर देते हैं और इनर का जो ऑप्शन है इस पर आपको टच करना है और इसे बढ़ा सकते हैं आप इस तरह से। और अगर आप बॉर्डर का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कलर चेंज कर लीजिए। जिस भी कलर को सेलेक्ट करेंगे उसके बाद ऊपर एक राइट का ऑप्शन मिल जाएगा, राइट पर टच कर दीजिए और यहाँ पर इसे बढ़ा दीजिए इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो बॉर्डर हमने लगा दिया है इस Photo में। तो इस तरह से आप भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इनसाइड वाले ऑप्शन पर टच करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा बॉर्डर यहाँ पर येलो कलर का हो चुका है। तो उसके बाद आपको सेव करने के लिए एक ऊपर राइट का ऑप्शन मिल जाता है, राइट पर टच कर दीजिए। उसके बाद इस एरो पर टच करना है, यहाँ पर ऐड कट कर दीजिए और नीचे एक सेव का ऑप्शन आएगा, सेव पर टच कर दीजिए। दोबारा से सेव का ऑप्शन आएगा, save picture to your device. उसके बाद आप डन कर दीजिए और यहाँ पर ये फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं इस तरह से आप किसी भी Photo Par Border लगा सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।